दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे Fineotex chemical ltd के बारे में। दोस्तों, ये कंपनी speciality chemical sector की कंपनी है। जी हाँ दोस्तों, ये कंपनी टेक्सटाइल सेक्टर और उनसे जुड़ी हुई जो कंपनीज़ हैं उनके लिए केमिकल मैन्युफैक्चर करती है। उसके अलावा इस कंपनी के जो केमिकल्स हैं वाटर ट्रीटमेंट और होम केयर में जो हाइजीन प्रोडक्ट्स होते हैं उनके लिए भी ये कंपनी केमिकल मैन्युफैक्चर करती है। दोस्तों, अगर आपको पता हो तो पिछले कुछ महीनों में टेक्सटाइल सेक्टर के जो स्टॉक्स हैं उनमें काफ़ी अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली है, जिसका कारण ये है कि जो हमारे देश की गवर्नमेंट है वो टेक्सटाइल सेक्टर को लेकर काफ़ी सीरियस है, उसकी ग्रोथ को लेकर काफ़ी सीरियस है, जिसके लिए वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप की स्कीम्स लेकर आ रही है ताकि हमारे टेक्सटाइल सेक्टर को सपोर्ट मिल सके और हमारा टेक्सटाइल सेक्टर की जो कंपनीज़ हैं वो ग्रो कर सकें। और दोस्तों, यही कारण है कि Fineotex chemical ltd में भी काफ़ी अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली है। दोस्तों, इस कंपनी को कवर करने का सबसे बड़ा कारण ये है कि आने वाले कुछ सालों में टेक्सटाइल सेक्टर काफ़ी अच्छी ग्रोथ दिखा सकता है, जिसकी वजह से ये कंपनी भी काफ़ी अच्छी खासी ग्रोथ कर सकती है। दोस्तों, आज के वीडियो में Fineotex chemical ltd को कवर करने का सबसे बड़ा कारण ये है कि आने वाले कुछ सालों में, लगभग तीन से पाँच सालों में टेक्सटाइल सेक्टर के स्टॉक्स में काफ़ी अच्छी ग्रोथ देखने को मिल सकती है। हमारे देश का जो टेक्सटाइल सेक्टर है काफ़ी अच्छी खासी ग्रोथ दिखा सकता है, जिसका सीधा सीधा असर जो है Fineotex chemical ltd के शेयर पर देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, दूसरा कारण ये है कि कंपनी ने अभी रिसेंटली लगभग चार एकड़ की ज़मीन खरीदी है महाराष्ट्र के अंदर और उसमें अपना एक प्लांट इंस्टॉल किया है जिसकी लागत 270 करोड़ है। जी हाँ दोस्तों, कंपनी ने लगभग 270 करोड़ का कैपिटल एक्सपेंडिचर किया है अपनी मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए, जिसकी वजह से इसकी सेल्स काफ़ी बढ़ जाएगी और काफ़ी अच्छी खासी ग्रोथ इसमें देखने को हमें मिल सकती है। दोस्तों, अब शुरू करते हैं कंपनी का फंडामेंटल एनालिसिस। तो दोस्तों, अगर हम बात करें कंपनी के मार्केट कैप के बारे में, तो कंपनी का जो मार्केट कैप है वो अभी 1232 करोड़ का है। तो हम कह सकते हैं कि ये कंपनी एक Smallcap कंपनी है। करंटली दोस्तों ये कंपनी ट्रेड कर रही है 111 के प्राइस पर। दोस्तों, अगर स्टॉक के पीई की बात करें तो स्टॉक का पीई आपको देखने को मिलेगा 27.80। उसके बाद दोस्तों, अगर हम कंपनी के आरओसीई और आरओई की बात करें, यानी रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड और रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें, तो काफ़ी अच्छा रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड और रिटर्न ऑन इक्विटी देखने को इसमें मिलेगा। जो स्मॉल कैप्स के लिए एक बेंचमार्क होता है 15% का, कि किसी भी Smallcap के लिए रिटर्न ऑन इक्विटी और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड कम से कम 15% होना चाहिए, तो इस उससे कहीं ज़्यादा है इस कंपनी के लिए। तो इस कंपनी का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड और रिटर्न ऑन इक्विटी अपने बेंचमार्क से काफ़ी ज़्यादा देखने को इसमें मिल सकता है। दोस्तों, अगर हम बात करें डेट टू इक्विटी की, तो आपको डेट टू इक्विटी इस कंपनी में काफ़ी कम देखने को मिलेगा, 0.02। मतलब कंपनी का जो के पास जो डेट है वो काफ़ी कम है, या फिर हम कह सकते हैं कंपनी एक डेट फ्री कंपनी है। तो कंपनी के लिए काफ़ी पॉजिटिव फैक्टर माना जाएगा। दोस्तों, अगर हम बात करें प्रमोटर्स होल्डिंग के बारे में, तो प्रमोटर्स की होल्डिंग है इस कंपनी में लगभग 65% के आसपास। तो दोस्तों, हम कह सकते हैं कि जो कंपनी के 65% शेयर हैं वो एक स्ट्रॉन्ग हैंड्स के अंदर है। दोस्तों, किसी भी स्मॉल कैप कंपनी में 50% से ज़्यादा प्रमोटर्स की होल्डिंग होना काफ़ी अच्छा माना जाता है। तो इस कंपनी में हमें 65% के आसपास प्रमोटर्स की होल्डिंग देखने को मिलेगी। दोस्तों, अगर हम बात करें कंपनी के प्रोस के बारे में तो आप देख सकते हैं कि company almost debt free company है। कंपनी के पास कोई भी मतलब कंपनी के पास कोई भी कर्जा नहीं है। उसके बाद हम बात करें कंपनी के प्रॉफिट ग्रोथ के बारे में तो कंपनी ने लगातार 20% से ऊपर का सी ए जी आर पिछले पाँच साल में प्रॉफिट ग्रोथ में देखने को मिला है, जो कि कंपनी के लिए काफ़ी अच्छी बात मानी जाएगी। दोस्तों, अगर हम बात करें कंपनी के ईयर ऑन ईयर रिजल्ट के बारे में तो अगर आप देख पा रहे हैं तो मार्च 2020 के बाद से कंपनी की जो सेल्स है उसमें लगातार आपको एक जंप देखने को मिलेगी, मतलब एक इंक्रीजिंग ट्रेंड में ही सेल्स आपको देखने को मिलेगी। कभी भी बीच में ऐसा नहीं हुआ है कि इस कंपनी की सेल्स में आपको ड्रॉप देखने को मिला हो, जो कि कंपनी के लिए काफ़ी अच्छा पॉइंट माना जाएगा। दोस्तों, इसके बाद हम बात करें कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट के बारे में तो आप ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी काफ़ी लंबे समय से इसका एक इंक्रीजिंग ट्रेंड में आपको देखने को मिलेगा। तो कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट लगातार एक इंक्रीजिंग ट्रेंड में है और काफ़ी अच्छी जंप देखने को मिल रही है, जो कंपनी के लिए एक पॉजिटिव फैक्टर माना जाएगा। उसके बाद में हम बात करें ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की तो वो भी कंपनी ने काफ़ी अच्छे से काफ़ी लंबे समय से इसको मेंटेन किया गया है। दोस्तों, अगर हम बात करें कंपनी के नेट प्रॉफिट के बारे में तो कंपनी का नेट प्रॉफिट भी काफ़ी अच्छा खासा उसमें जंप देखने को मिला है पिछले दो तीन सालों में। मार्च 2020 में आप देख सकते हैं कि कंपनी का जो नेट प्रॉफिट था वो 13 करोड़ का था। आज की डेट में कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो 43 करोड़ का हो चुका है बढ़कर, जो कि कंपनी के लिए काफ़ी अच्छा पॉजिटिव फैक्टर माना जाएगा। दोस्तों, अगर हम बात करें अर्निंग पर शेयर के बारे में तो अर्निंग पर शेयर में भी काफ़ी अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिली है। 2020 में बात करें तो 1.18 से बढ़कर 3.85 की अर्निंग पर शेयर हो चुकी है। दोस्तों, किसी भी स्टॉक की ग्रोथ के लिए या प्राइस की ग्रोथ के लिए अर्निंग पर शेयर काफ़ी अच्छा रोल प्ले करता है। अगर earning per share in increasing trend में है तो स्टॉक का प्राइस लगातार बढ़ता रहता है, तो ये भी कंपनी के लिए एक पॉजिटिव फैक्टर माना जाएगा। दोस्तों, अगर हम बात करें कंपनी की सेल्स ग्रोथ के बारे में तो कंपनी ने काफ़ी अच्छी सेल्स ग्रोथ दिखाई है। अगर हम पिछले पाँच साल के बारे में बात करें तो कंपनी की सेल्स ग्रोथ रही है 15% और पिछले तीन साल में बात करें तो कंपनी की सेल्स ग्रोथ दिखाई है 16% और एक साल की बात करें तो 22% की कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ इसमें देखने को मिली है, जो कंपनी के लिए एक पॉजिटिव फैक्टर माना जाएगा। दोस्तों, वही हम बात करें कंपनी के प्रॉफिट ग्रोथ के बारे में तो काफ़ी अच्छा प्रॉफिट ग्रोथ इसमें देखने को मिला है। पिछले पाँच साल में 20%, पिछले तीन साल में 23% और पिछले एक साल में 188% की इसमें प्रॉफिट ग्रोथ देखने को मिली है, जो कंपनी के लिए काफ़ी पॉजिटिव फैक्टर माना जाएगा। दोस्तों, अगर हम बात करें स्टॉक के रिटर्न्स के बारे में तो अगर आप देखें तो पिछले 10 सालों में स्टॉक ने 14% का सी ए जी आर रिटर्न और पिछले पाँच सालों में 33% का सी ए जी आर रिटर्न और पिछले तीन सालों में 33 परसेंट का सी ए जी आर रिटर्न और पिछले एक साल में देखें तो काफ़ी अच्छा रिटर्न बना के 243 परसेंट का रिटर्न बना के कंपनी ने दिया है। दोस्तों अगर हम बात करें रिटर्न ऑन इक्विटी के बारे में तो काफ़ी अच्छा रिटर्न ऑन इक्विटी पिछले पाँच सालों में, पिछले तीन सालों में और लास्ट ईयर भी 22 परसेंट का रिटर्न ऑन इक्विटी इसमें कंपनी में देखने को मिल रहा है, जो काफ़ी पॉजिटिव फैक्टर है कंपनी के लिए। अगर हम दोस्तों रिजर्व्स की बात करें तो कंपनी के पास काफ़ी अच्छे रिजर्व्स हैं। आप देख सकते हैं कि लगातार रिजर्व्स बढ़ते जा रहे हैं कंपनी के पास। 90 करोड़, 113 करोड़, 137 करोड़, 147 करोड़ और 187 करोड़। तो दोस्तों रिजर्व्स का इंक्रीजिंग ट्रेंड में एक कंपनी के लिए पॉजिटिव फैक्टर माना जाता है। दोस्तों वही हम बात करें कंपनी की बोरोइंग्स के बारे में तो आप देख सकते हैं कंपनी के बराबर पास आज की डेट में ना के बराबर बोरोइंग्स हैं। कंपनी के पास जो आज बोरोइंग्स हैं वो लगभग तीन करोड़ की हैं, जो कि एक डेट फ्री कंपनी हम इस कंपनी को मान सकते हैं, जो कि कंपनी के लिए काफ़ी पॉजिटिव फैक्टर माना जाएगा। दोस्तों अगर हम बात करें कंपनी के फिक्स असेट के बारे में तो कंपनी लगातार अपने फिक्स असेट को बढ़ा रही है। आप देख सकते हैं कि कंपनी लगातार अपने फिक्स असेट को बढ़ा रही है। लगातार इंक्रीजिंग ट्रेंड में आपके फिक्स असेट देखने को मिलेंगे 10 करोड़, 12 करोड़, 14 करोड़, 18 करोड़, 19 करोड़ और आज की डेट में आप देख सकते हैं कि 41 करोड़ एक इंक्रीजिंग ट्रेंड में फिक्स असेट्स हैं। कंपनी के पास अगर हम लोन की बात करें तो कंपनी के पास लगभग ना के बराबर लोन है, खाली तीन करोड़ का लोन है और फिक्स असेट लगातार कंपनी बढ़ा रही है। तो ये इससे हमें पता चलता है कि जो कंपनी के जो प्रमोटर्स हैं काफ़ी ट्रस्टवर्दी हैं और अपनी कंपनी को लेकर काफ़ी सीरियस हैं और अपनी कंपनी की ग्रोथ के लिए काफ़ी ज़्यादा काम कर रहे हैं। उसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करें कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी, मतलब कैश फ्लो के बारे में बात करें तो लगातार कंपनी का कैश फ्लो पॉजिटिव में रहा है। कभी भी ऐसा नहीं हुआ है कि कंपनी का जो कैश फ्लो है वो नेगेटिव में देखने को मिले, तो कंपनी के लिए काफ़ी अच्छा पॉजिटिव फैक्टर माना जाएगा। उसके अलावा दोस्तों हम बात करें कैश फ्रॉम इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, मतलब जो कंपनी कैश जनरेट कर रही है ऑपरेटिंग एक्टिविटी से उसको री इन्वेस्ट कर रही है या फिर नहीं। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं कि कंपनी लगातार री इन्वेस्टमेंट कर रही है अपने कंपनी के ग्रोथ को बढ़ाने के लिए या फिर अपनी कंपनी की मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए। उसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करें कैश फ्रॉम फाइनेंसिंग एक्टिविटी, मतलब इससे हमें ये पता चलता है कि अगर ये फिगर नेगेटिव में है तो कंपनी लगातार अपने लोन को रिपे कर रही है। तो आप देख सकते हैं कि लगातार कंपनी हर साल अपने लोन को भी रिपे कर रही है, जो कंपनी के लिए काफ़ी अच्छा पॉजिटिव फैक्टर माना जाएगा। उसके अलावा हमने दोस्तों ऊपर बात की थी कैश फ्रॉम इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, तो दोस्तों ये जो फिगर है नेगेटिव में होनी चाहिए। उससे पता चलता है कि कंपनी लगातार अपने जो प्रॉफिट जनरेट कर रही है, कैश जनरेट कर रही है, उसको रीइन्वेस्ट कर रही है कंपनी की ग्रोथ के लिए, कंपनी की मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए। तो आप देख सकते हैं कंपनी का लगातार ये नेगेटिव में बना हुआ है। सिर्फ एक बार आपको देखने को मिला था ये पॉजिटिव में, तो जिसको हम इग्नोर कर सकते हैं, लेकिन उसके बाद कंपनी ने काफ़ी अच्छा खासा इसमें इन्वेस्टमेंट देखने को मिला है, जो कि कंपनी के लिए काफ़ी अच्छा फैक्टर माना जाएगा। दोस्तों, अगर हम बात करें कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में तो लगभग 65 परसेंट जो शेयर होल्ड शेयर होल्डर्स हैं वो कंपनी के अंदर प्रमोटर्स हैं। मतलब जो मेजोर मेजोरिटी हिस्सा है कंपनी का वो कंपनी के प्रमोटर के पास है, मतलब स्ट्रॉन्ग हैंड्स में है। उसके बाद डी आई आई की होल्डिंग देखें तो इसमें लगातार डी I I की होल्डिंग्स आपको इंक्रीजिंग ट्रेंड में नज़र आएगी। मतलब जो हमारे देश के म्यूचुअल फंड हैं वो भी इस कंपनी को लेकर काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव हैं और इसमें दिलचस्पी दिखा रहे हैं। तो दोस्तों, ये तो था कंपनी का फंडामेंटल एनालिसिस। तो फंडामेंटल के हिसाब से और वैल्यूएशन के हिसाब से काफ़ी ग्रोथ के चांसेस इसमें देखने को मिल रहे हैं। दोस्तों, मैं आपसे एक पॉइंट और डिस्कस करना चाहता हूँ कि कंपनी ने महाराष्ट्र के अंदर चार एकड़ ज़मीन को ख़रीदा है अपनी कंपनी के नए प्लांट को लगाने के लिए, जिसका जो खर्चा आना है, जो कैपिटल एक्सपेंडिचर होना है, वो लगभग 270 करोड़ का होना है। तो कंपनी के लिए काफ़ी अच्छा फैक्टर है, कंपनी काफ़ी अच्छी ग्रोथ के चांसेस हैं, काफ़ी फ्यूचर बहुत ब्राइट है, इसलिए कंपनी लगातार अपनी मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी को भी बढ़ा रही है। तो दोस्तों, fundamental analysis of business analysis के बाद हम चलते हैं सीधे कंपनी के चार्ट के ऊपर कि वहाँ देखते हैं कि कंपनी के चार्ट में क्या देखने को मिल रहा है। दोस्तों, अगर हम बात करें कंपनी के चार्ट के बारे में, दोस्तों ये Fineotex chemical लिमिटेड का वीकली चार्ट है। अगर आप देखें तो कंपनी ने सन 2018 मतलब 2018 में एक हाई बनाया था एक सौ छः रुपये का। उसके बाद से कंपनी लगातार एक डाउन ट्रेंड में चली गई थी, लेकिन अभी कंपनी दोबारा से एक अप ट्रेंड इसमें देखने को मिला है। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कंपनी ने 2018 में एक हाई बनाया था एक सौ छः रुपये का। उसके बाद से कंपनी लगातार बेस बना रही है और कंसोलिडेशन फेज में थी, लेकिन आज की डेट में अगर आप देखें तो कंपनी ने उस जो हाई बनाया था एक सौ छः रुपये का 2018 में, उसको ब्रेक करने के बाद सक्सेसफुली ऊपर की तरफ ट्रेड कर रही है। तो दोस्तों, इस, इस कंपनी का, इस स्टॉक का जो कंसोलिडेशन फेज था काफ़ी लंबा रहा है, लगभग साढ़े तीन साल का कंसोलिडेशन रहा है, लेकिन जो टेक्सटाइल सेक्टर में जो बूम आया है उसकी वजह से इस कंपनी में भी बूम देखने को मिला है। तो दोस्तों, मैं एक चीज़ और क्लियर कर दूँ आपको, जब भी कंपनी में इतने लंबे समय के बाद ब्रेकआउट आता है कंसोलिडेशन के बाद, बाद कंपनी का जितना लंबा कंसोलिडेशन फेज रहेगा ब्रेकआउट भी उतना ही बड़ा रहेगा। मतलब जनरली ये देखने को मिला है कि कंपनी जब इतना लंबा कंसोलिडेशन के बाद ब्रेकआउट देती है तो कंपनी का जो शेयर है लगभग वहाँ से दो गुना तीन गुना आसानी से हो जाता है। ये एक कंपनी के लिए आम बात है अगर कंपनी इस टाइप का जो ब्रेकआउट देती है। अगर हम देखें तो टेक्सटाइल सेक्टर में काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ होने के चांसेस हैं, तो इस सेक्टर में जो अपसाइड है वो उसकी कोई लिमिट नहीं है। आज की डेट में कंपनी का जो मार्केट कैप है वो है दोस्तों बारह सौ करोड़ का। तो जिस तरह से कंपनी इन्वेस्टमेंट कर रही है, जो कंपनी का जो फ्यूचर है उसके हिसाब से कंपनी आने वाले टाइम में, जो कि स्पेशलिटी सेक्टर की कंपनी है और हमारे देश में जो speciality sector, speciality chemical sector है उसमें लोग ज़्यादा काफ़ी बुलिश हैं, सारे इन्वेस्टर्स काफ़ी बुलिश हैं, तो हो सकता है ये कंपनी एक लार्ज कैप कंपनी बनती हुई नज़र आए हमें भविष्य में। तो दोस्तों, अभी कंपनी का जो मार्केट कैप है वो बारह सौ करोड़ का मार्केट कैप है, लेकिन एक लार्ज कैप होने के लिए तो कंपनी के मार्केट कैप को कम से कम पंद्रह हज़ार करोड़ का होना पड़ता है।
तो आप देख सकते हैं कि अगर कंपनी का मार्केट कैप 1200 करोड़ से बढ़कर 15,000 करोड़ तक का होगा, आप सोच सकते हैं कि कंपनी का शेयर कहाँ जाके रुकेगा। दोस्तों एक मैं इंपॉर्टेंट चीज़ और आप लोगों से शेयर करना चाहता हूँ कि 2021 के बाद से इस कंपनी के जो वॉल्यूम्स हैं उसमें काफ़ी अच्छा खासा एक उछाल देखने को मिला है। मतलब ये कि जब से स्टॉक ने ऊपर जाना शुरू हुआ है तो उसमें वॉल्यूम्स काफ़ी अच्छे देखने को हमें मिल रहे हैं। इसका मतलब ये है कि इस, इस स्टॉक में बड़े प्लेयर्स एंटर कर रहे हैं, मतलब बड़े-बड़े म्यूचुअल फंड, मतलब इस स्टॉक में बड़े प्लेयर्स की एंट्री होना शुरू हो गई है। ये इस कंपनी के लिए इनिशियल साइन, काफ़ी अच्छे वॉल्यूम्स के साथ स्टॉक ने ग्रोथ दिखाई है। तो दोस्तों आज के वीडियो में हमने Fineotex chemical ltd का बिजनेस एनालिसिस किया, उसके बाद हमने कंपनी के फंडामेंटल एनालिसिस किए, उसके बाद दोस्तों हमने इस कंपनी का टेक्निकल एनालिसिस भी किया। तो दोस्तों मुझे आशा है कि आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा और आपको वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। दोस्तों एक डिस्क्लेमर देना चाहता हूँ कि ये वीडियो पूरी तरह से लर्निंग वीडियो है, लर्निंग पर्पज़ के लिए बनाया गया वीडियो है। हम इस वीडियो के थ्रू किसी भी स्टॉक में खरीदारी और बिकवाली करने की कोई राय नहीं देते हैं। अगर आप किसी स्टॉक में खरीदारी और बिकवाली करना चाहते हैं तो अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र या फिर वित्तीय सलाहकार की सलाह अवश्य ले, ले लें। धन्यवाद दोस्तों।